जय हिंद दोस्तों, मैं इंजीनियर अमजद polytechnic plus से और स्वागत करता हूं आप सभी का polytechnic plus के एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bihar sbte के बारे में, क्यों bihar sbte बच्चों को प्रमोट नहीं कर रही है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि बहुत सारे राज्य के जो sbte board हैं वहाँ के सेमेस्टर के जो बच्चे इंटरमीडिएट सेमेस्टर के बच्चे थे उनको प्रमोट कर दिया गया है इंटरनल एग्जाम के बेसिस पे, या फिर पिछले सेमेस्टर के परफॉर्मेंस के हिसाब से वहाँ के बच्चों को प्रमोट कर दिया गया है। बहुत सारे राज्य के बच्चे को प्रमोट कर दिया गया है, लेकिन bihar sbte बच्चों को प्रमोट क्यों नहीं कर रही है? जिससे कि आपको पता होगा कि पिछले दिनों जो है sbte ने एक नोटिस निकाला था जिसमें यह लिखा हुआ था कि 20 सितंबर तक संभावित तिथि बन रही है एग्जाम्स का। उसके बाद एक और नोटिस निकाला हुआ था जिसमें उन्होंने लिखा था कि एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के बारे में कि एग्जामिनेशन फॉर्म 31 अगस्त तक सबमिट कर देना है ऑनलाइन। तो जैसा कि एग्ज़ाम का नोटिस निकला उसके बाद जो बहुत सारे छात्रों ने उस नोटिस को देखा तो उनका बहुत सारा क्वेश्चन राइज होने लगा कि sbte से। उनका बहुत सारे छात्रों का तो ये क्वेश्चन था कि सर मेरे गांव में नेट अच्छा से काम नहीं करता है तो मेरा मेरा नेट अच्छा से नहीं चलता, जिसके कारण मेरा तैयारी अच्छा से नहीं हुआ है। कुछ छात्रों का ये भी मानना है कि उन्हें ऑनलाइन समझ नहीं आता है सही से। बहुत सारे छात्रों का ये भी क्वेश्चन है कि सेशन लेट हो रहा है तो सेशन लेट ना होकर आप प्रमोट कर दीजिए। इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन बहुत सारे छात्रों की तरफ से आ रही है। हम भी सोच देख रहे हैं क्योंकि जो बच्चे 2020 में 2020-23 सेशन जिन बच्चों का है, जो फर्स्ट सेम में अभी है, उनका कोरोना की वजह से उनका 2021 में एडमिशन हुआ है और अभी तो उनका एग्जाम्स भी नहीं हुआ, उनका तो सेमेस्टर बहुत ही लेट है। वैसे तरह बात करें थर्ड सेम एल के बारे में तो उनका भी सेशन लेट चल रहा है। वैसे बात करें फोर्थ सेम वाले का जो कि अभी रेगुलर बैच है वो भी लेट है। यानी सभी सेमेस्टर कह सकते हैं कि सभी सेमेस्टर का सेशन जो है अभी लेट चल रहा है। तो इस बीच क्या उन सभी सेमेस्टर के बच्चों को प्रमोट कर देना चाहिए? तो जी हाँ, बिल्कुल कर देना चाहिए। लेकिन sbte क्यों नहीं कर रही, आज हम इस मुद्दे पे बात करने वाले हैं। तो जैसा कि हमने sbte से बात किया, कॉल करके वहाँ के सर से हमने बात किया, तो उन्होंने हमें यह बताया कि हमें पता है बाबू कि हम लोगों का सेशन जो है लेट चल रहा है, लेकिन यदि हम इंटरमीडिएट सेमेस्टर के जो बच्चे हैं उनको प्रमोट कर भी सकते हैं, क्योंकि यूजीसी का गाइडलाइन आया है जिसमें यह स्पष्ट लिखा गया है कि इंटरमीडिएट सेमेस्टर के जो बच्चे हैं उनको आप प्रमोट कर सकते हैं। लेकिन हम इसलिए नहीं कर रहे हैं, यदि हम उन बच्चों को प्रमोट कर दें, ये sbte का मानना है कि यदि हम उन बच्चों को प्रमोट कर दें तो जो बच्चे कैरी हैं, बैकलॉग हैं या फिर फेल हो चुके हैं, तो उनका एग्ज़ाम तो इस बार नहीं हो पाएगा। उनका एग्ज़ाम जो कि फेल है वो अपने जूनियर के साथ एग्ज़ाम देंगे, या फिर जो बैकलॉग है अपने जूनियर के साथ एग्ज़ाम देंगे। यदि हम बच्चों को प्रमोट कर दें तो फिर कैरी और बैकलॉग वाले को थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। तो उन्होंने कैरी और बैकलॉग वालों को देखते हुए एग्ज़ाम लेने का निर्णय लिया है। यदि एग्ज़ाम होता है तो कैरी बैकलॉग वालों का भी भला हो जाएगा और उनका सेशन कुछ ज़्यादा लेट नहीं होगा, क्योंकि यदि उनका अभी एग्ज़ाम्स नहीं होगा तो फिर उसका सेशन ऑटोमेटिक है कि लेट हो जाएगा। तो इन्हीं सभी बातों को सोचते हुए sbte ने निर्णय लिया है कि सभी बच्चों का एग्ज़ाम्स 20 सितंबर तक जो संभावित तिथि है उस दिन एग्ज़ाम हो। अगर आप चाहते हैं प्रमोट होना तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। अभी भी आप प्रमोट हो सकते हैं, क्योंकि हाला हो रहा है कि थर्ड वेव आने वाला है। यदि थर्ड वेव आता है तो फिर एग्जाम पोस्टपोन्ड होंगे और इंटरमीडिएट सेमेस्टर के बच्चों को प्रमोट भी किया जा सकता है। लेकिन अभी तक sbte इस तरह से कोई बात नहीं सोच रही है, उन्होंने एग्जाम का डेट भी निकाल दिया है। और जो स्टूडेंट फाइनल ईयर के हैं सिक्स सेम के हैं, उनका तो पढ़ाई कंटिन्यू रखे। अगर इन सभी को प्रमोट भी किया जाता है तो फाइनल सेम वाले का एग्जाम गारंटी होगा ही होगा। तो होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ आ गया होगा कि SBTE बच्चों को प्रमोट क्यों नहीं करना चाहती है। और इस तरह से और भी पॉलिटेक्निक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं इस तरह से किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।